चूरू में भीशन गर्मी का दोर जारी है यहां सीवेर हीट वेव और चिलचलाती धूप के बीच पारा 47 डिग्री के पार उचुका है जो रेतिले धोरे हैं वहां हम आए हैं चूरू के और हमारे साथ जो प्रोफेसर डोक्टर जेवी खान है वो हमारे साथ है जी सर आज रे पर पूरे देश वाश्य को दिखाने आये हैं कि चूरू की गर्मी किस कदर दर तक तापमान चला जाता है तो हम एक प्रियॉक करेंगे ये जानना चाहेंगे प्रियास करेंगे कि इस गरम में इस भट्टी की तरह तपती मिट्टी में क्या अंडे को अगर हम प्लेट में रखें तो क्या आमलेट बन सकता है यह प्लेट अभी भी मेरे हाथ में है इतनी गरम है कि अगर आप इसको पकड़ो तो पकड़ नहीं पाओगे इतना गरम यह हो चुका है और यह अ खरमी में अंडा जो है वह हामलेट के रूप में आ सकता है तो यही प्रियासाज हमारा है तो आमलेट बनाने के लिए जारे हैं हमारे साहत जो डोक्टर जेवी खान है इन्होंने जिसे जो रीथ है उसरेग को निचे किया है और इसके बाद इस प्लेट को कि तप्त गरम जो प लेट को यहां छोड़ेंगे तो यह इतनी गरम हो जाएगी कि अंडा डालने के बाद यह ओमलेट फोम में आ जाएगा और अंडा डालके भी हम अगले 20-25 मिनट इंतजार करेंगे और हमें यहां से जाना पड़ेगा क्योंकि हम अगर यहां खड़े रहे गए उस मिट्टी में के बावजूद भी जो पेरों के तल्वें हैं वह काफी गरम हो रहे हैं और बार बार जो पशीना है वह यहां रहा है तो अभी जो प्लेट है वह अमने रखती है और देखते हैं कि कितनी देर 10-15 मिनट के बाद में जब प्लेट एकदम गरम हो जाएगी उसके बाद यहां प्रोफेसर डोक्टर जेबी खान है वो आमलेट बनाएंगे तो 15-20 मिनट का जो समय है वो यहां हो चुका है और जो रेतियले दोरों के बीच में जो हमने प्लेट रखी थी उस वो प्लेट भी अब एकदम गरम हो गई होगी क्या कहेंगे जी अब हम आपको दिखाएंगे क इस प्लेट को सबसे पहले हम हाथ लगाएंगे क्या यह तवे की जितनी गरम है अगर गरम है तो जो अंडा है वो हम तोड के इसमें डालेंगे और फिर उसके बाद 20-25 मिनट इसको पड़ा रहने देंगे तो यह आमलेट के रूप में निशित रूप से कनवर्ट हो लगम है ओर जो ऑन्डा है उस अंडे को तोड़ा है नोंने और अब इस से जो आमलेट की परकिरिया है यहां शूरू हो रही है काफी जो गर्मी है वो यहां देखे जा सकती है जो रेती ले दोरे हैं वो काफी गरम नजर आ रहे हैं और यहां खड़ा होना भी मुश्किल हो रहा है तो यह जो प्लेट है इस प्लेट के अंदर जो अंडा है वो तोड़ के डाला गया है और गर्मी काफी तेज है जो प्लेट है वो भी एकदम गरम तवे के मानिद हो चुकी है और अब इस प्लेट को तकरीबन 15 से 20 मिनिट के लिए यहां छोड़ देंगे और उसके बाद किसी चायादार जगह के अंदर हमें चलना चाहिए क्या कहेंगे जी यह हमने अंडा आपको दिखाया है कि अंडा गरम प्लेट पे डाल दिया है डालते ही जो तवा होता है उसकी तरह यह गरम है तो यह धीरे धीरे और ऑमलेट के आकार में आ जाएगी तब तक हम अपने आपको बचाने के लिए यहां पर चाया का इस्तान ढूंड कर लगबग 20 मिनिट वहाँ पे खड़े रहेंगे और 20 मिनिट के लिए किसी चायादार जगह के ओपर हम जा रहे हैं उसके बाद में देखते हैं कि जो यह आमलेट है वो बनके तैयार होगा या नहीं तो तकरीबन 15 से 20 मिनिट का जो समय है वो और गुजर चुका है जो डॉक्टर जेवी खान है इन से जानते हैं सर कितना समय हमें यहां गुजर गए है और अब क्या इस्तिती रहने वाली है हम 20 मिनिट से 6 में खड़े थे अब हम चलकर आये हैं हमारे इस जो प्लेट में हमने अंडा डाला था क्या यह आमलेट के फोम में आया है अथवा नहीं आया है क्योंकि गरमी जो इतनी है मिटी जो है वह बटी की राग की तरह तप रही है तो हम चलते होंते है और जानना चाहेंगे कि hea हमारा जो अंडा है वो आंडा के फोर में कंवर्ट हुआ है अत्वा नहीं हुआ है बिलकुल देखते हैं जो आमलेट के रूप में अंडा कंवर्ट हुआ या नहीं हुआ और मैं देख सकता हूं कि ते discouragement वो इस के उपर आया है सफेद कलर की एक परत है वो यहां देखी जा सकती है त्यार अंड़ा देखिए जो हमने अंड़ा रखा था यह इस गर्मी के कारण आमलेट के रूप में यह कण्वर्ण हो गया यह पूरी आमलेट की करें ृत्-टुर्ण हो गई है अगर यही हम 20 मिनिट और छोड़ दे तो यह पूरा नो डाउट खाने ले लाइक आमलेट बन सकता है तो आप यह सफेदी जो है वो पूरी आमलेट के रूप में कनवर्ट हो गई है और जो इसका योक और पीतक जिसको हम कहते हैं वो भी यहाँ पर धूप से जुलस कर अंडे का जो है वो बोईल होने वाला जो रूप होता है उस रूप में यह आ गया है तो यह आप देखिए और देखिए किस प्रकार हम इस जुलसाने वाली गर्मी में आपको दिखाने जा रहे हैं और साइद और जहां तक है हम लोग भी आमलेट बन चुके हैं बिलकुल जो गर्मी है वो यहां देखिए जा सकती है और जो रेतिले दोरे हैं वो राक की मानिंद है वो तप रहे हैं और इस गर्मी के अंदर जो आमलेट है वो बनकर लगबग तयार हो चुका है और जो सफेदी है वो साफ तोर पर देखिए जा सकती है तो यह सफेदी इसका पकना यहां जी हां जैसे ही जो आप देख रहे हैं पहले एकदम ट्रांस्परेंट था यह अंडा लेकिन अब धूप के करण यह सफेदी आ गई है जो बाहर वाला सफेद पार्ट होता है वो ओमलेट के रूप में यह कनवर्ट हो गया है यदि यह 20 मिनट और पड़े तो आप और हम जाइका भी ले सकते हैं अगर आप चाहें तो अभी इसको खा सकते हैं यह कोई नुकसान दे नहीं है लेकिन हम खाएंगे इसलिए नहीं क्योंकि यहां पे हवा चल दिया तो इसमें थोड़ी मिट्टी के पार्टिकल्स मिल चुके है इसलिए खाएंगे नहीं लेकिन आप के बीच में हमने यह आमलेट है वो बनाया है गर्मी लगातार पड़ रही है और मौसम विभाग के मुताबिक आगामी दिनों में भी गर्मी से कहीं राहत मिलने की संभावना है वो यहां नजर नहीं आती न्यूज 18 के लिए मनोश शर्मा चुरू से